महम में जनता जनार्दन से मिलकर विधानसभा चुनाव हेतु आशीर्वाद मांगा। वो मंजर आज भी मेरी आंखों के सामने है कि किस तरह एक बिन माँ बाप के बच्चे ने मुश्किलों का सामना करते हुए अपने संघर्षों के बल पर अपने लिए एक नई दुनिया बनाई। वो सारे शब्द आज भी मेरे कानों में गूंजते हैं जो तानों के रूप में मुझे दिए जाते थे। मुझे अंधेरों का खिलाड़ी कहा गया, मैं सूरज ना सही लेकिन एक जुगनू जरूर हूँ। मैं उस वक्त भी अपनी रोशनी बिखेरता हूँ जब सूरज का अता पता नहीं मिलता। आज बिना माँ बाप ये गरीब घर का बेटा जिसने अपनी आंखों में कुछ कर गुजरने का ख्वाब हमेशा से संजोया था, अपनी महम विधानसभा के सभी बुजुर्गों, माताओं, बहनों और युवा साथियों से हाथ जोड़कर अपील करना चाहता हूँ कि वक्त आ गया है सत्ता लोभियों को उनकी असली जगह पहुँचाने का और ये बताने का कि सपने हैसियत देखकर नहीं देखे जाते। आज यही अंधेरे का खिलाड़ी आप सबके सामने एक ऐसी संघर्षों भरी जंग जीत कर अर्जुन अवार्डी और भारत देश का कप्तान बनकर आपका सेवक बनकर आपके बीच खड़ा है। मैं वही हूँ जो कभी अपना खर्च निकालने के लिए स्कूल में बच्चों को पढ़ाने जाता था ताकि अपनी बहन और उनके दो छोटे छोटे बच्चों की भी देखभाल कर सके। उसके बाद खेत में पसीना बहाता और शाम को फिर खेलने जाता। इसी मिट्टी और धरातल से निकलकर लंबा संघर्ष और जिंदगी के उतार चढ़ाव से होते हुए अपने समाज और देश का नाम रोशन किया। साथियों, कहने को भी बहुत कुछ है और करने को भी। आपका ये बेटा, ये भाई दावे के साथ कह सकता है कि मैं अपनी महम विधानसभा के किसी भी युवा को अंधेरे का खिलाड़ी नहीं बनने दूंगा। मैं महम की पवित्र मिट्टी को अपने साथ लिए जा रहा हूँ। ये पवित्र मिट्टी मुझे आने वाली मुश्किलों का सामना करने का साहस देगी। अपने बड़े बुजुर्गों, माताओं, बहनों और मेरे युवा साथियों के हक के लिए मैं चौबीसों घंटे तत्पर हूँ। मुझे यकीन है कि हमारा महम एक दिन विकास के नए आयाम स्थापित करेगा और पूरे देश के लिए तरक्की की मिसाल बनेगा। मेरा आप सबसे ये निवेदन है कि जिस तरह आपने अपने बेटे, अपने भाई पर उसके खेल जीवन में प्यार और आशीर्वाद बनाए रखा, उसी तरह का आशीर्वाद और सहयोग मेरे जीवन की नई पारी में भी साथ दें, ताकि मेरे जैसे हजारों घरों के दीपक मुझसे भी कहीं ज्यादा रोशनी के साथ जगमगाएं।